आईए रणनीती तै करते हैं जरूर फिलिप तन एक रुक्ये से ल्यूकस यहाँ पर उपस्थित सभी जनों में महामात्य आयू और अनुभव में हम सबसे श्रेश्ट हैं तो उनकी योगता और अनुभव के लिए ही सही हमें रणनीती का प्रस्ताफ प्रस्तुत करने के लिए सर्थ प्रथम महामात्य को ही कहना चाहिए सदाचित इनकी रणनीती सुनने के पश्चाथ आपको अपनी रणनीती बताने की आवश्रक्ता ही ना पड़े हम मैसेडोनिया के जाबाज है शाह हम उम्र पे नहीं काबिलियत पे विश्वास रखते हैं पर आप हमारे दोस्त हैं और हम आपकी बात नहीं टालना चाहते हैं देखते हैं आपके अममात्य क्या रणन लीती लाएं जो सही होगा वही ताय करेंगे अवश्य मामात्य पे जी मामाहिम अब यदि किसी भी मोड पर आपको ये प्रतीत हो कि आपकी रणनीती सशक्त नहीं है तो मेरी ये रणनीती आपकी सहायक से द्रूग क्योंकि कहीं ना कहीं तमराथ और मेरी विचारधारना एक ही है जैसे आप देख सकते हैं यहां सोला महाजल पद है जिसे भारत कहते हैं पर इन में से सबसे शक्ति शाली जनपद है के वल एक और वो है मगाद अब शेश पंदरा जनपदों कैसे आधिन करते हैं इसकी योजना मैं आपको बताता हूं सर्व प्रत्म अम उन जनपदों पर आकर्मन करेंगे जो दुर्बल हैं छोटे हैं क्योंकि इन पर आधिपत्य स्थापित करना सरल होगा इन से हमारे चैना का मनोमल भी बढ़ेगा तो उसके पस्चाथ शेश पचे जनपदों पर हम आकर्मन करते जाएंगे और विजय प्राप्त कर लेंगे जैसे कि निर्धारित हुआ है कि महापुर्णिमा को भगवान शिव का अशिरवाद लेकर हम कूच करेंगे और शीग रही सभी जनपदों पर अपनी विजय पता का लहरा देंगे जब मनसूबा ही कमजोर होगा तो खुद खुदा भी हमें पते नहीं दिला सकता है आप स्पश्ट कह सकते हैं सिल्यूकस मैं बताता हूँ मैं क्या कहना चाहता हूँ शाह यकिनन हम सबसे छोटे जनपद पर हमला कर सकते हैं पर इससे हमें जादा फाइदा नहीं होगा देखा आपने इस छोटे हमले में हमें फाइदे से जादा नुकसान है शाह इस हमले की खबर ताकतवर सूबों तक पहुच जाएगी और उन्हें जंग की तैयारी का वक्त मिलेगा वक्त हमारे खिलाफ खड़े होने का और वक्त जंग में सबसे ताकतवर हत्यार होता है शाह लेकिन अगर हम सबसे बड़े और ताकतवर जंगपत पर कबजा कर ले तो गौर किया आपने क्या हुआ भी है एक मजबूत खंबे के गिरते ही पूरी इमारत ठह गई इसी तरह हम अगर सबसे ताकतवर जंगपत को अपने कबजे में ले लेते हैं तो बाकी के चौदा जंपत खौफ के कारण हमारे सामने हत्यार डाल देंगे यह सोच अमारे खेमे के सबसे कम उम्र के और तजुर्वेकार फिलिप की है जो अमात्या से तो उम्र में कई छोटा है तो जैसा कि मैंने कहा शाह हम उम्र में नहीं काबिलियत में एहम्यत देते हैं तो बताइए शाह कि आप अब भी अपने अमात्या की रन नीती पर एत्पार करते हैं मुझे लगता नहीं तो कि आपका अथबार खुद अमात्या से उठ चुका है जो नतीजा हमारे सामने है इनकी ये कटी हुई चोटी जो आपने खुद काटी है कैर शाह, बताइए कुबूल है आपको मेरी अगवानी क्योंकि जैसा तय हुआ था जिसकी चाल बहतर होगी जंग में वही आगे रहेगा उसी का हुकम चलेगा हाँ, जिल्यूकस तुम्हारी रन नीती ही श्रेष्ट है कौहत हमेने आपसे स्वहम को मेरी दिर्ष्टी में उठाने का आपके पास ये स्वन्ने मफसर है किन्तो आपने मुझे निराश किया एक बोर फिर आपके कारण में अपमारिक हुआ उस सेल्यूकस ने मुझे सबके सामने नीचा दिखाया और स्वाइब शेष्ट बन गया अब वो सेल्यूकस मगत की सेना का नेत्रित्व करेगा अधन है आप रुके अपनी ये पादुकाएं निकालिये और महल तक नंगे पाउं चल कर आए यही दंद है आपका महमात्य वाद चंद्र तुम्हारा निशाना तो अचूक है अमात्य को स्वयम परी संदे करवाकर तुमने अंतीम समय पर उनकी रणनीती बदल डाली अब बारिये तुम्हारी युजना के अगले पढ़ाओगी अरुम्हारी अरुम्हारी झाल, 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 झाल